सतनाम वाहिगरू साहिवजी तना स्री मैला पंजवा पाणी पक्खा पीश्व संते आगे गुण गोविंद जस गाई सास सास मान नाम समारे ये बिसराम निद पाई पाणी पक्खा पीश्व संते आगे गुण गोविंद जस गाई सास सास मान नाम समारे ये बिसराम निद पाई तुम कर हो दया मेरे साई ऐसी मत दी जै मेरे ठाकर सदा सदा तुद ते आई रहाओ तुम्हरी किरपाते मोहमान छूटे बिन्स जाए परमाई आनदरो परवे ओसा विमदे जात कत पेखों जाई तुम दयाल किरपाल किरपानिद पतत पावन गोसाई कोट सूख अनंध राज पाई मुक्ते निमख बुलाई जाप ताप पगत सापूरी जो प्रव कैमन पाई नाम जपत तिसना सब बुजी है नानक द्रिपत आगाई जाप ताप पगत सापूरी जो प्रव कैमन पाई नाम जपत तिसना सब बुजी है नानक द्रिपत आगाई वाह गुर जी का खालसा वाह गुर जी की फते हैं गुरु साब जी पर्मान का रहने है मेरे खसम प्रवु मेरे उत्ते दयाकर है मेरे ठाकर मैं नूए हो जही अकल वक्कष कि मैं सदा ही तेरा नाम सिम्रदा रहां, ठहराओ, हे प्रभु, मिहर कर मैं तेरे संतांदी सेवा विच रहके, उना वास्ते पाणी तोंदा रहां, उना नुपक्का चलदा रहां, ओना वास्ते आटा पींदा रहा ते एक गोविंद तेरी सिप सला तेरे गुण गौंदा रहा मेरा मान हर एक सादे नाड तेरा नाम चेते करदा रहे मैं तेरा ए नाम प्रापत का लमा जो सुक सांती दाख जानना है हे प्रभू तेरी किरपा नाड मेरा अंदरो माया दा मुह मुक जाए अहंकार दूर हो जाए मेरी पठकना दा मास हो जाए मैं जिथे किथे जाके वेखां सबना विच मैनो तूँ अनंदरो पही वस्ता दिसें हे तर्तिदे खसम तूं दयाल हैं किरपाल हैं तूं सदयादा खजाना हैं तूं विकारियानू पवित्तर करन वाड़ा हैं जदो मैं अखचमकन जितने समय लई पी मुहों तेरा नाम उचारदां मेनू यों जापद है के मैं राज पाग दे क्रोडा सुख मान लई हन ये नानक ओही जाप ओही ताप ओही पगती सिरे चड़ी है जान चड़ी जानों जेड़ी प्रमातमा दे मान वेच पसंदाओं दी है प्रमातमा दा नाम जपें सारी सित्रिशना मुख जान दी है मायाक पदार्थां वल्लों पूरे ताउरते राज जाइदा है वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की पते This is today's hukam Nama from Sri Drawar Saab Amir Sir uttered by our fifth Guru, Guru Arjan Dev Ji under heading to Nasri Fifth Mahal. Guru Sahib Ji says that I carry the water, wave the fan, and grind the corn for the sands. I sing the glorious praises of the Lord of the Universe. With each and every breath, my mind remembers the Naam. The name of the Lord in this way, it finds the treasure of peace. Have pity on me, O my Lord and Master. Bless me with such understanding, O my Lord and Master, that I may forever and ever meditate on you. By your grace, emotional attachment and egotism are eradicated and doubt is dispelled. The Lord, embodiment of bliss, is pervading and permitting in all. Wherever I go, there I see Him. You are kind and compassionate, the trier of mercy, the purifier of sinners. Lord of the world. I obtain millions of joys, comforts, and kingdoms. If you inspire me to chant your name with my mouth, even for an instant, that alone is perfect chanting. Meditation, penance, and devotional worship service, which is pleasing to God's mind, chanting the Naam. All thirst and desire is satisfied. Naam is satisfied and fulfilled. Vahegurji ka khalsah, Vahegurji ki fteh.